लालू यादो जहां से पहली बार 1977 में सांसत बने थे वहां से उनकी बेटी जो लालू यादो को नया जीवन दी हैं वो चुनाव मैदान में हमारे साथ खुद मौजूद है रोहिनी अचारिया रोहिनी जी छपरा से आप चुनाव लड़ रही है जंता का क्या रिस्पॉंस मिल रहा है और मुद्दे क्या होंगे जंता का तो आप देख रहे हैं सुबह से कवर कर रहा है एक इंच सांग क्या जन्ता को आप सुबह से रिस्पॉंस देख रहे हैं, मतलब एक इंच रोड पे बचा नहीं है, कि खाली मिले आपको, जगा जगा, मैं तीन तीन घंटा दिले चल नहीं हूं अपने आगे का प्रोग्राम से, जन्ता, सारन की जन्ता का प्यार हैं, अपनी बेटी के लिए, जो लगाई हैं अपने इस बेटी को, जिसके लिए विरोधी भी अपने भगवान से लड़ाई करने के भगवान आपने मुझे रोहिनी जैसी बेटी क्यों नहीं दिया, यहां तक ही सबने बोला कि बेटी हो तो रोहिनी जैसी हो, तो जन्ता सारन की जन्ता, माम, बहन, जितने सब कोई का आशिर्वाद है, प्यार है, जो मुझे मिल रहा है, आप यहां से चुनाव लड़ रही है, दूसरी तरफ 400 पार की बात की जा रही है, आपके विरोध में यहां से जो सांसदे राजी उपरता प्रोड़ी वो चुनाव मैदान में है आप और हम और जाएं वो बोलने वाले कौन होते हैं, मुझे अपने सारन की जन्ता पे पूरा भरोशा है, कि यह इस बार अपनी सारन की बेटी पहन को आरी मतों से अपना अशिर्वाद देंगे, मैं यहां पे सिक अशिर्वाद सब का लेने आई, तो मुझे पूरा विश् आपने पिता को किड्नी दिया है, क्या आपको रिटर्न की छपरा से मिलेगा, सारन से मिलेगा? रिटर्न गिफ, क्या चिज़का? रिटर्न गिफ कोई अपने पिता पुत्र से माँगता है, ये तो मुझी सोच वाले लोग रिटर्न की दियाना क trifam, कोई भी कान करने के लिए, ये मेरा पिता पुत्री का ये प्यार है, समर्पन है, उसको ये लोग गाली देते हैं. मैं तो भगवान से दुआ करूँ ही कि विरोधियों के घर भी बैटी हो तो रोहिनी जैसी हो जो बुढ़ापे में अभी भी अपने माबाप का उलो भी सम्मान करें वो तो ना कर पाए अच्छा संसकार अपने बच्चों को ना दे पाए ना खुद असंसकार पाए लेकिन मैं मेरा वही भगवान से दुआ है कि भगवान उनके घर में भी रोहिनी जैसी बेटी हो जो बेटी से करे प्यार वो रोहिनी से कैसे करें इंतजार और यह थी रोहिनी आचारिया जो यहां पर सारन में चुना अपरचार कर रही है और यह तश्वीर आप साफ तोर पर देख सकते हैं किस तरह से भारी संख्या में लोग यहां पर पहुंचे हुए हैं रोईनी अचारह ने साफ तोर पर यह कहा कि तैयारी पूरी है और अब जब रिजल्ट आएगा उसके बाद साफ हो पाएगा कि आखिर कौन किस पर कितना भारी पड़ता है झाल